आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी में भी डेंगू और मलेरिया को लेकर मामले सामने आते जा रहे हैं। अब तक ताजनगरी में 18 से अधिक डेंगू के केस रजिस्टर्ड किए गए हैं, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी बेहद गंभीर है। DMO Agra doctor R K Dikshit और सीएमओ आरके अग्निहोत्री ने भी लोगों को सावधानी बरतने की सलाह दी है।
जैसा कि आप जानते हैं कि मथुरा और फिरोजाबाद में काफ़ी संख्या में जो है डेंगू और मलेरिया इत्यादि के केसेस जो है आए थे। इसके कारण जो है आगरा में भी जिलाधिकारी महोदय और मुख्य चिकित्सा अधिकारी के निर्देशों के तहत जो है वो सतर्कता बरती जा रही है। फिरोजाबाद जनपद से मिले गाँवों में और मथुरा ज़िले से मिले गाँवों में सर्वेक्षण का कार्य पूर्व से ही कराया जा रहा है और वो निरंतर चल रहा है।
कितनी टीमें बनाई गई हैं और कहाँ कहाँ ये निरीक्षण की चल रही है?
जी, जनपद भर में आरआरटी की 30 टीमें हैं, 15 टीमें सिटी शहरी क्षेत्र के लिए, 15 ग्रामीण क्षेत्र में और मुख्यालय पर कंट्रोल रूम की स्थापना की गई है, जहां से हर क्षेत्र पर निगरानी की जा रही है और टीमों का भ्रमण और वो कराया जा रहा है। मेरा सभी शहरवासियों और ग्रामीण क्षेत्र के सभी लोगों से अनुरोध है कि जैसा कि आप देख रहे हैं आस पड़ोस में जो है भयावहता है बीमारियों की, उसको दृष्टिगत रखते हुए सभी लोग जो है अपने आस पड़ोस में पानी का जमाव न होने दें और फुल स्लीव के कपड़े पहने, बच्चों को अनावश्यक रूप से बाहर न ले जाएं, खाना जो है शुद्ध खाना खाएं, ताज़ा भोजन करें।
पिछले वर्ष हमारा कोविड पीक के ऊपर था। प्रत्येक व्यक्ति, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी हमारी बंद हो चुकी थी, हर व्यक्ति घर के अंदर था, तो लिहाजा जल भराव की सिचुएशंस या जहाँ कहीं जाना है वो कम से कम थी, तो लोग बाग कोविड से बचे रहे। अब हमने कोविड को कंट्रोल कर लिया टीकाकरण के माध्यम से, हमारी सारी गतिविधियाँ सामान्य हो चुकी हैं। ऐसे में अगर कोई भी व्यक्ति सावधानियाँ नहीं बरतेगा तो मच्छरों से एक्सपोज होगा, पहली बात। दूसरा, जहाँ तक हम आगरा के बारे में देख रहे हैं तो वायरल फीवर तो मिल रहा है, आसपास के ज़िलों में तो डेंगू और मलेरिया के केस निकले हैं, लेकिन जितना हमारा अभी तक पूरा का सर्वेक्षण रहा है हमें बहुत ज़्यादा कहीं पर भी डेंगू मलेरिया के केस मिले नहीं हैं। जो मिल रहे हैं वो बेसिकली मौसम है ये वायरस फैलने का। होता क्या है कि शाम को गर्मी हो जाती है, लोग बाग पंखा चला के सो जाते हैं, एसी भी चला के सो जाते हैं, और रात को जब 2-3 बजे टेम्परेचर ड्रॉप आउट होता है, गिरता है, ज़्यादातर लोग ठंड पकड़ जाते हैं, जुकाम पकड़ जाते हैं।